चलिए गई लिए फोटी के चलिपरे से बांट में सब्सक्राइब करें अयुक्त हैं। के बाद इनका nitrogen हो जाता है जिसमें जो ammonia होते हैं वो NO3 में change हो जाते हैं, amonification के बाद इनका हो जाता है dentrification, dentrification में जो NO3 होते हैं वो वापस है NO2 gas में जो है वो convert हो जाते हैं यही हमारा nitrogen cycle कहलाता है अगर आप इस टॉपिक को डिटेल में समयना चाहते हो तो comment box मैंने link देकर के रखा हुआ है thank you so much